So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nifty 50 और bank Nifty के ऊपर। कल के लिए हमारे क्या व्यूज़ रहेंगे, सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे nifty 50 और bank Nifty के ऊपर वीडियो रेगुलरली अपलोड करती हूँ। समटाइम्स ट्रैवल के वीडियोस भी अपलोड करती हूँ और जब कभी भी टाइम मिलता है तब मैं एक एजुकेशन पर्पस पे या फिर किसी स्टॉक को लेके वीडियो अपलोड कर देती हूँ। तो आपने अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल मेंबरशिप ज्वाइन नहीं की है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर लो। चैनल मेंबरशिप ज्वाइन करने के बाद आपको उसके बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। आपको एवरी एक्सपायरी के लिए एक्स्ट्रा स्ट्रैटेजी वीडियो मिलेगा जो यूज़ करके आप अच्छा खासा प्रॉफिट जो है वो बना सकते हो, साथ ही आपका लॉस जो है वो कम हो सकता है। इसके साथ साथ आपको कैंडल स्टिक पैटर्न के ऊपर, Option Chain Analysis के ऊपर वीडियोस जो है वो टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। आपके क्वेरीज का आपको अर्ली रिप्लाई मिलेगा, आपको कम्युनिटी में स्टॉक रिकमेंडेशंस भी मिलते रहेंगे। और आज सुबह ही मैंने मेंबरशिप वालों के लिए तीन stocks जो है वो रिकमेंड किए हुए हैं। इसके अलावा मैंने सारे सब्सक्राइबर्स के लिए एक वीडियो बनाया हुआ है जहाँ पे मैंने आपको स्टॉक रिकमेंड किए हुए हैं। तो अगर आपने अभी तक चैनल मेंबरशिप ज्वाइन नहीं की है तो आप बहुत सारी चीज़ें मिस कर रहे हो। आपको स्टॉक रिकमेंडेशन हफ्ते में दो से तीन बार तो मिलता ही मिलता है। इसके साथ साथ आपको अच्छे अच्छे वीडियोस मिलते हैं एजुकेशन पर्पस के ऊपर जो मैं सब सब्सक्राइबर्स के लिए डाल नहीं पाती हूँ, तो इसीलिए मैंने मेंबरशिप में ये डालने का सुझाव लिया है। सो, अगर आपने अभी तक मेंबरशिप ज्वाइन नहीं की है तो जल्दी से कर लो। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक आपको प्रोवाइड कर दी है, वही अगर आप देखोगे तो सब्सक्राइब बटन के बाजू में आपको एक और आइकॉन दिखेगा ज्वाइन बटन करके, तो वहाँ से भी आप चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। तो जल्दी से चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर लो। सो, अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो Nifty के साथ। तो आज की Nifty की जो क्लोजिंग आई है वो आई है thirteen thousand five fifty eight के पास और लगातार तीन दिन से Nifty हमें एक इनडिसिसिव फॉर्मेशन दिया दे रहा है। तो आज Nifty ने दोजी कैंडल फॉर्म की है और अगर हम लोग देखें तो मार्केट के अंदर हमें क्लियरली दिखाई दे रहा है कि इनडिसिसिवनेस है। मार्केट को खुद को पता नहीं है यहाँ से आगे कहाँ पे जाना है। तो अब ऐसी कंडीशन में अगर हम लोग ट्रेड करते हैं इस मार्केट के अंदर, तो जो अच्छे खासे ट्रेडर्स है वो तो कैसे भी करके पैसा बना लेंगे, लेकिन जो बिगिनर्स है वो इस मार्केट के अंदर फंस सकते हैं। तो आपको जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही कहा है कि Nifty के लिए 13,400 से लेके 700 ये जोन पूरा का पूरा रेजिस्टेंस जोन है और इधर साइड ब्रेकआउट मिलने के बाद ही हम लोग Nifty का जो है वो मूवमेंट पता कर सकते हैं। तो फिलहाल मार्केट देखिए हमें इसी जोन में घूमता हुआ दिखाई दे रहा है, यहाँ से लेके यहाँ तक। तो अभी हमें ये देखना इम्पोर्टेंट है कि Nifty यहाँ से आगे कहाँ पे बढ़ता है। तो अभी देखिए Nifty फिलहाल तो हमें चार सेशन से कुछ अच्छा खासा मूवमेंट नहीं दे रहा है, लेकिन हाँ पॉजिटिव है और 550 के ऊपर की क्लोजिंग मिली है। तो यहाँ से अगर हम लोग डाउन साइड की बात करें तो देखिए डाउन साइड के लिए 400 और 350 ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट सपोर्ट जोन है। और जब तक Nifty इसके ऊपर चल रहा है, Nifty का 650 का Target बना हुआ है, फिर यहाँ पे Nifty हमें जाता हुआ दिखाई दे सकता है। बात करें तो रेजिस्टेंस जोन है 600 और 700 का लेवल, तो यहाँ से फिर से गिरावट भी देखने को मिल सकती है। तो हमें वेट क्या करना है कि Nifty यहाँ से अगर 400 ब्रेक करता है तो यहाँ से फर्दर सेलिंग प्रेशर आता हुआ हम लोग देख सकते हैं Nifty के अंदर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर। हाँ, क्लोजिंग बेसिस के ऊपर अगर 400 ब्रेक होता है तो यहाँ से और 200 पॉइंट्स नीचे Nifty हमें गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। अपसाइड की बात करें तो 600 700 ये रेजिस्टेंस जोन है, यहाँ पे Nifty फंसा हुआ दिखाई दे सकता है। तो आपको यहाँ पे थोड़ा केयरफुल रह के ही ट्रेड करना होगा। सो Nifty के लिए लेवल्स क्या है वो मैं आपको बाद में बता दूंगी, पहले हम लोग Option Chain डेटा देख लेते हैं एक बार। सो, अभी मेरे सामने 17 December की Option Chain है और Nifty की क्लोजिंग आई है 13,558 के पास। तो कॉल साइड में अगर हम लोग देखें हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है तो 32 लैक्स का हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 13,600 के लेवल के ऊपर और सेकेंड हाईएस्ट बना हुआ है 14,000 के ऊपर। और अगर हम लोग देखें कॉल साइड में सबसे ज़्यादा राइटिंग कहाँ पे हुई है आज, तो आज सबसे ज़्यादा राइटिंग हुई है एट लाख सेवेंटी एट थाउजेंड की, जो कि हुई है 13,600 के लेवल के ऊपर। वही अगर हम लोग देखें सेकेंड हाईएस्ट राइटिंग कहाँ पे हुई है तो सेकेंड हाईएस्ट राइटिंग दिखाई दे रही है six lakh twenty two thousand की और six lakh twenty one thousand की, जो कि है thirteen thousand seven hundred and nine hundred के ऊपर। तो देखिए मैंने चार्ट के ऊपर से ही आपको कहा था कि 600 700 एक मेजर रेजिस्टेंस जोन है और Nifty हमें यहाँ पे फंसा हुआ दिखाई दे सकता है।
और हमें Option Chain डेटा के ऊपर से भी सेम सिचुएशन दिखाई दे रही है, 600 और 700, ये पूरा का पूरा जोन ही रेजिस्टेंस जोन है और Nifty को इसको पार करने के लिए थोड़ी मुश्किल हो सकती है। लेकिन हाँ, अगर ये पार होता है तो Nifty हमें इनिशियली 14,000 और 13,900 के तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है, क्योंकि इस जोन के बाद फिर नेक्स्ट रेजिस्टेंस जोन है Nifty के लिए 14,000 और 13,900 के ऊपर। सो ये दो रेजिस्टेंस जोन है। डाउन साइड की बात करें तो देखिए पुट साइड में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो twenty five lakhs fifty two thousand का और twenty five lakhs forty three thousand का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 13,000 और 13,500 के ऊपर। पुट साइड में अगर हम लोग देखें आज सबसे ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग कहाँ पे हुई है, तो आज सबसे ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग हमें दिखाई दे रही है four lakh eighty one thousand की और सेकेंड हाईएस्ट एडिंग हुई है फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड की, जो कि है thirteen thousand five hundred and four hundred के ऊपर। तो Option Chain डेटा भी सेम ही सिचुएशन हमें बता रहा है कि डाउन साइड के लिए Nifty के लिए 13,400 एंड 500 ये इम्पोर्टेंट सपोर्ट जोन रहेगा। अगर ये सपोर्ट जोन Nifty तोड़ देता है तो यहाँ से एक हमें सेलिंग प्रेशर आता हुआ दिखाई दे सकता है, या फिर हम लोग कह सकते हैं ट्रेंड रिवर्सल, क्योंकि यहाँ से फिर Nifty और ज़्यादा नीचे भी जा सकता है। तो आपको ये सपोर्ट जोन ध्यान में रखने, रखते हुए चलना होगा और ट्रेड करना होगा। सो Nifty के लिए ये इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे इस Option Chain डेटा के ऊपर से। तो अभी हम लोग चलते हैं चार्ट के ऊपर nifty 50 के। सो, अभी मेरे सामने Nifty का one day candlestick pattern chart है। So Nifty continues to trade in the rising channel on the hourly chart. अगर हम लोग हार्ली चार्ट देखें Nifty का तो Nifty हमें कंटिन्यूअस अप ट्रेंड में ही दिखाई दे रहा है और यहाँ से अगर हम लोग देखें तो एक पॉजिटिविटी है मार्केट के अंदर। So post the positive start and intraday dip drag the index into the negative territory. So यहाँ पे डाउन साइड के लिए सपोर्ट तो अच्छा खासा काम कर रहा है, लेकिन अप साइड के लिए हमें स्ट्रेंथ की कमी दिखाई दे रही है। सो यहाँ पे आपको कॉशियस रहना होगा। बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी फिलहाल के लिए मैं अभी अवॉइड करना चाहूँगी, क्योंकि यहाँ पे मार्केट जो है वो थोड़ा इनडिसिसिव दिख रहा है मुझे। तो आइए पूरा का पूरा जोन ही नो ट्रेड जोन है, लेकिन जो रिस्की ट्रेडर्स है वो फिलहाल जा सकते हैं डाउन साइड के लिए 400 का SL रख के आप 650 के टारगेट्स के लिए जा सकते हो। सो, अभी अगर हम लोग देखें Nifty के लिए कौन कौन से इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे तो यहाँ से जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा वो रहेगा thirteen thousand five one zero का लेवल। अगर ये सपोर्ट Nifty तोड़ देता है तो यहाँ से नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा thirteen thousand four fifty and thirteen thousand four one zero का लेवल। ये Nifty के लिए डाउन साइड के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट के लेवल्स रहेंगे। अपसाइड की बात करें तो देखिए अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा 13,590 का लेवल। अगर ये रेजिस्टेंस पार कर लेता है Nifty तो यहाँ से नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल रहेगा 13,630 एंड 650 का लेवल। सो, ये Nifty के लिए इम्पॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स है जो आपको आपके चार्ट के ऊपर ज़रूर मार्क करने हैं ताकि आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल हो सके। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। और एवरीडे लाइव मार्केट में मैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस की लेवल्स जो है वो अपडेट कर देती हूँ Telegram channel के ऊपर। तो अगर आपने मुझे वहाँ पे अभी तक फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से कर लो, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक आपको प्रोवाइड कर दी है। सो, अभी Nifty के लिए तो हमने देख लिया है, तो चलिए चलते हैं अभी bank Nifty के ऊपर। सो bank Nifty की आज की जो क्लोजिंग आई है वो आई है thirty thousand seven forty five के पास और मेरे सामने nifty bank की Option Chain है 17 December की। तो कॉल साइड में अगर हम लोग देखें हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है तो thirteen lakhs ninety nine thousand का हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 31,000 के लेवल के ऊपर। कॉल साइड में अगर हम लोग देखें सबसे ज़्यादा आज कॉल राइटिंग कहाँ पे हुई है तो three lakh forty five thousand की हाईएस्ट राइटिंग भी हमें 31,000 के ऊपर दिखाई दे रही है। तो यहाँ से जैसे मैंने आपको कहा था nifty bank के अंदर ज़्यादा Option Chain देखना इतना इम्पोर्टेंट नहीं है क्योंकि देखिए 31,000 का रेजिस्टेंस है, जब तक ये पार नहीं होगा nifty bank हमें अपसाइड के लिए भागता हुआ नहीं दिखाई देगा। और इनिशियली nifty bank जैसे मैंने आपको कहा 30,000 क्लियर होने के बाद 31,000 के पास बढ़ता हुआ दिखेगा। तो अभी मेजर रेजिस्टेंस 31,000 के पास है और जब तक ये लेवल पार नहीं होता 30,000 से लेके 31,000 के बीच में nifty bank हमें कंसोलिडेशन करता हुआ दिखाई दे सकता है। अगर 31,000 ब्रेक होता है और इसके ऊपर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर सस्टेन हो जाता है nifty bank तो यहाँ से हमें नेक्स्ट जो Target दिखाई दे रहा है वो है 32,000 और 32,500 का लेवल। डाउन साइड के लिए सपोर्ट की बात करें तो देखिए पुट साइड में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है। तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट हमें बना हुआ दिखाई दे रहा है nine lakh ninety one thousand का और nine lakh thirty nine thousand का, जो कि है थर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड और थर्टी थाउजेंड के ऊपर। तो जैसे मैंने अभी कहा थर्टी वन थाउजेंड के नीचे रहेगा तो थर्टी थाउजेंड से लेके थर्टी वन थाउजेंड के बीच में हमें फंसा हुआ दिखाई देगा। तो डाउन साइड के लिए nifty bank के लिए थर्टी थाउजेंड से लेके थर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन का काम करता हुआ हमें आगे आने वाले कुछ सेशन के लिए दिखाई दे सकता है। सो nifty bank के लिए ऑप्शन चेन डेटा तो हमने देख लिया है। तो चलिए चलते हैं अभी चार्ट के ऊपर nifty bank के। सो अभी मेरे सामने nifty bank का one day candlestick pattern chart है और nifty bank ने भी एक इनडिसिसिव फॉर्मेशन किया हुआ है। तो देखिए मैंने आपको पिछले और यहाँ पे इस वीडियो के अंदर मैंने आपसे कहा था कि nifty bank हमें इस रेजिस्टेंस के पास बढ़ता हुआ दिखेगा और आज हमें कुछ ऐसा ही देखने को मिला मार्केट के अंदर। क्या हुआ, nifty bank ने आज थर्टी थाउजेंड एट फिफ्टी के रेजिस्टेंस का रेजिस्टेंस को फेस किया, लेकिन इसको तोड़ नहीं पाया। तो देखिए यहाँ पे जब मार्केट आया था तब यहाँ पे थर्टी थाउजेंड एट फिफ्टी के पास नहीं बढ़ पाया था, यहाँ पे भी सेम सिचुएशन हुआ और यहाँ पे nifty bank ने इस लेवल को टच किया। तो इसीलिए मैं हमेशा कहती हूँ सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स जो भी मैं आपको बताती हूँ ऐसे ही मार्क करके रखना अपने चार्ट के ऊपर। ये बहुत पुराने सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं। तो अभी nifty bank हमें इनिशियली यहाँ पे बढ़ता हुआ दिखेगा, थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन हो सकता है बीच में और फिर यहाँ पे थोड़ा आपको केयरफुल रहना होगा क्योंकि यहाँ पे एक सप्लाई हमें आता हुआ दिखाई दे सकता है जो nifty bank को thirty thousand three fifty and thirty thousand तक गिरा सकता है। सो nifty bank के अंदर आज क्या क्या हुआ है? सो आज nifty bank ने ओपनिंग की थी thirty thousand seven thirty five के पास, इंट्राडे हाई किया था thirty thousand eight forty five के पास, इंट्राडे लो किया था thirty thousand six twenty four के पास और अभी फिलहाल क्लोजिंग दी है thirty thousand seven forty five के पास। तो यहाँ से आगे nifty bank के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स क्या होंगे? यहाँ से जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा वो रहेगा thirty thousand six one zero का लेवल। अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो डाउन साइड के लिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा थर्टी थाउजेंड थ्री फिफ्टी का लेवल और इसके बाद में थर्टी थाउजेंड फिफ्टी का लेवल। अपसाइड के लिए रेजिस्टेंस रहेगा फर्स्ट थर्टी थाउजेंड एट फिफ्टी का लेवल। अगर ये पार होता है तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल रहेगा थर्टी वन थाउजेंड फिफ्टी का लेवल। सो ये nifty bank के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे जो आपको आपके चार्ट के ऊपर मार्क करने हैं। और अगर आपको कुछ भी डाउट होगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। सो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कर देना, वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूज़फुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.